नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy पर। मैं हूं ankit_avasthi, आप हैं मेरे साथ में daily current affairs सोमवार से शुक्रवार railway, बैंकिंग, ssc और उन सभी एग्जामिनेशंस के लिए जो वन डे में पूछे जाते हैं। स्वागत करता हूं आप सभी साथियों का आज के इस खास सेशन में, जिसमें आपके साथ मैं डिस्कस कर रहा हूं 15 सवाल 30 मिनट में। ये बेहद महत्वपूर्ण सवाल हैं, इनकी मदद से आप लोग निश्चित ही अपने वन डे एग्जामिनेशंस के अंदर सुनिश्चित रूप से सवाल प्राप्त करेंगे। तो आइए सेशन को जल्दी से शेयर कर दीजिए अपने साथियों के साथ और पढ़ना शुरू करिए कौन-कौन सी खास खबरें बनी हैं जो आपको जाननी चाहिए। स्वागत करता हूं अपने सभी मित्रों का, निरंजन, अतुल, नीलेश, कुमारी, नित्यांका, लक्ष्य, ध्यान, माइकल, प्रांशु, अंजलि, लक्ष्य, नरेंद्र, पोद्दार, शिवराजन, जयंती, सभी साथियों का वेरी स्वागत है भैया। जल्दी से सेशन शेयर करिए और पढ़ना शुरू करिए क्या कुछ खास है। हमेशा की तरह सेशन की शुरुआत में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी रेफरल कोड के संबंध में। मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके आप अनअकैडमी पर 10% डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं, फ्री स्पेशल क्लासेस एक्सेस कर सकते हैं। फ्री स्पेशल क्लासेस रोजाना सुबह 10 बजे आयोजित की जाती हैं। अनअकैडमी पर मेरे पेड कोर्सेज में आप 10% का डिस्काउंट मेरा रेफरल कोड अंकित 10 यूज करके प्राप्त कर सकते हैं। आइए साथियों शुरू करते हैं और जानते हैं सबसे पहला सवाल आपके लिए क्या बना है। विश्व योग सम्मेलन 2021 के उद्घाटन समारोह को किसने संबोधित किया? हाँ भाई, वर्ल्ड योगा डे कब मनाया जाता है? 21 जून को मनाया जाता है, जिस दिन सूर्य जो है वो कर्क रेखा के ऊपर होता है। क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड योगा डे मनाया जाता है। तो उस दिवस के लिए अभी से ही तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और कॉन्फ्रेंसेस का आयोजन किया जा रहा है। और इसके लिए जो कॉन्फ्रेंसेस चल रही हैं इसमें डॉक्टर हर्षवर्धन जो हैं, इनके द्वारा, जो भारत के हेल्थ मिनिस्टर हैं, इनके द्वारा इस कार्य को शुरू किया गया है। मोक्ष यतन योग संस्थान के माध्यम से यह कार्य किया जा रहा है। मोक्ष यतन योग संस्थान के माध्यम से ये ग्लोबल योगा कॉन्फ्रेंस है, जिसमें दुनियादारी के बहुत सारे लोगों को आमंत्रित किया जा रहा है योग के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए। याद रखिएगा, इस बार जो योग दिवस मनाया जाएगा वो 7वां अंतरराष्ट्रीय योग दिवस होगा। ये भारत के प्रयासों से शुरू किया गया एक महत्वपूर्ण कार्य है। याद रख सकते हैं, वर्ल्ड इंटरनेशनल योग डे जो है वो इस बार 7वां योग दिवस 21 तारीख को मनाया जाएगा, ठीक है ना। तो ये महत्वपूर्ण सवाल है, उम्मीद है आप सभी साथीगण इसे याद रखने का अपना कार्य निश्चित रूप से कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए इसके बाद में दूसरा सवाल बनता है और वो ये है, हाँ भाई, नीतीश रघुवंशी पहली बार आए हैं, स्वागत है भाई साहब आपका। बिल्कुल, जो जो भी पहली बार आए हैं उन सबका स्वागत है, है ना। दूसरी बार आए हैं उनका भी है, जो रोज आ रहे हैं उनका भी है। हाँ जी, सवाल पूछा गया है आप लोगों से कि हाल ही में बंदरगाह नौवहन जलमार्ग मंत्रालय ने भारत में सी प्लेन सेवाओं के विकास के लिए किस मंत्रालय के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के साथ समझौते किए हैं। याद होगा सुबह भी हमने इसके बारे में बात किया था। Ministry of civil aviation Hardeep Singh Puri के द्वारा जो है वो हाल ही में जो समुद्री परिवहन मंत्रालय है उसके साथ में एमओयू साइन किए गए हैं। किस बात के लिए? तो इनका कहना है हरदीप सिंह पुरी का कि हमारे द्वारा 28 सी प्लेन रूट तैयार किए जा रहे हैं। आपको मालूम होना चाहिए सी प्लेन क्या है, एक ऐसा पानी का जहाज जो हवा में भी उड़ेगा और पानी पर भी चलेगा, दैट इज सी प्लेन. जो भारत का पहला सी प्लेन है वो कहां से कहां तक उड़ाया गया था? साबरमती रिवर फ्रंट से लेकर के वो उड़ाया गया था केवड़िया तक। केवड़िया बोले तो जहां पर क्या स्थित है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है, वहां तक उड़ाया गया था। इनका कहना है कि 28 सी प्लेन रूट हैं हमारे द्वारा, जिनके ऊपर हमारे द्वारा सर्विसेज ली जा रही हैं। 14 वाटर एरोड्रम्स हैं अक्रॉस द कंट्री जिनके द्वारा हमारी सर्विसेज ली जा रही हैं। तो सिविल एविएशन मिनिस्टर के द्वारा कहा गया है कि हम लोगों ने 28 सी प्लेन रूट चुन लिए हैं। इन 28 सी प्लेन रूट का यहां पर संपूर्ण विस्तार पूर्वक विवरण दिया गया है। यमुना में रिवर फ्रंट है, चंडीगढ़ है, और ये सारी चीजें यहां पर मेंशन की गई हैं। याद रखिएगा, भारत सरकार के द्वारा एक बहुत ही मतलब रीजनल कनेक्टिविटी को बढ़ाने का कार्यक्रम शुरू किया गया था उड़ान नाम से, जिसका नाम था उड़े देश का आम नागरिक। वर्ष 2017 में एक कार्यक्रम शुरू किया गया था जिसका उद्देश्य था भारत के अंदर रीजनल कनेक्टिविटी को बढ़ाना। तो रीजनल कनेक्टिविटी को बढ़ाने में इस योजना का भी बहुत बड़ा महत्व होगा। उम्मीद है आप सभी साथी इस बात को प्रॉपर तरीके से समझ जाएंगे, ठीक है ना। हाँ जी, एग्जाम से लिख रहे हैं गुरुजी मैं राजस्थान आया हूं, क्या आपसे पांच मिनट मिल सकता हूं? भाई पांच मिनट क्यों, पूरा घंटे भर मिलो, मिलोगे कहां लेकिन। <laughs> हाँ जी, विद्यार्थी लिख रहे हैं अंकित मिश्रा सर राज्य दर्शन वाला स्पेशल क्लास में पढ़ा दीजिए। बिल्कुल पढ़ा देंगे भैया। और बताएं, इसमें भी मोटिवेशन कोट लाया करो। मोटिवेशन ना सुबह सुबह बचा रहता है, इस समय तो क्लास खत्म करने की जिम्मेदारी होती है। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं साथियों। <clears throat> चाइना वाला जी सेवन वाला कार्टून इश्यू लीजिए, नवनीत प्रजापति। ठीक है भाई, करेंगे उसको भी, है ना। हाँ जी, सवाल पूछा गया है कौन सा आईआईटी तीन दिवसीय वर्चुअल विश्व वो सॉरी ब्रिक्स नेटवर्क विश्वविद्यालय के सम्मेलनों की मेजबानी कर रहा है? तो आईआईटी बॉम्बे कर रहा है। तो आईआईटी बॉम्बे क्या कर रहा है? देखिए आपको मालूम होना चाहिए, ब्रिक्स के अंदर पांच country, Brazil, Russia, India, South Africa और चाइना। इनके साथ हो क्या रहा है साथियों कि ये देश मिलकर के हर साल इतनी बैठक करते हैं कि पढ़ने से भी मन ऊब जाता है। बस इतना याद रखिएगा कि 2021 की जो शिखर सम्मेलन है जिसमें सभी देशों के राष्ट्र अध्यक्ष आएंगे, वो शिखर सम्मेलन इंडिया में होने वाला है। इससे पहले आईआईटी मुंबई जो है वो इन पांचों की यूनिवर्सिटीज का, क्योंकि ब्रिक्स एक ऐसा संगठन हो चुका है जिसमें पांचों देशों के यूनिवर्सिटी लेवल पर, कभी हेल्थ मिनिस्टर लेवल पर, कभी इकोनॉमिक मिनिस्टर लेवल पर, कभी फाइनेंस मिनिस्टर लेवल पर, यानी ये सब चर्चा चलती रहती है। तो ये वर्तमान में आईआईटी मुंबई के नेतृत्व में हो रहा है, केवल इतना ही याद रख लीजिए, ठीक है ना। तो यहां पर ब्रिक्स कौन कौन से हैं? South Africa, Brazil, Russia, India, China, पांच कंट्री इसके अंदर शामिल हैं। ये पांच राष्ट्र अध्यक्ष इस बार इंडिया आएंगे, होपफुली अगर सब सही रहा तो, ठीक है ना। और ब्रिक्स का निर्माण कब हुआ था? 2011 में हुआ था, याक्टेनबर्ग शिखर सम्मेलन के अंदर हुआ था, ठीक है बेटा। तेरहवां ब्रिक्स बैठक है इस बार जो इंडिया में होने वाला है। कौन सा वाला है? थर्टींथ वाला है जो इंडिया में होने वाला है, ठीक है ना। हाँ भाई, टेक्निकल फ्रेंड हंस लिख रहे हैं, मेरे पापा भी आपका आरएनए वाला सेशन देखते हैं। भैया उनको हमारी तरफ से प्रणाम प्रेषित करिएगा, बहुत बढ़िया, धन्यवाद। आगे बढ़ते हैं साथियों। सर आपके पैर छूना है एक बार, मिलने की ख्वाहिश है। अरे भाई बिल्कुल बिल्कुल, एग्जाम सेल बिल्कुल पधारिए, बिल्कुल पधारिए। हमारे जो कॉन्टैक्ट नंबर है उस पर संपर्क कर लीजिएगा, टेलीग्राम पर संपर्क कर लीजिएगा, मिलिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। हाँ जी, एशियाई विकास बैंक, मेरा Telegram channel Ankit Awasthi sir है, उसके डिस्क्रिप्शन में हमसे संपर्क करने की जानकारी दी हुई है, वहां पर आप जानकारी ले सकते हैं। एशियाई विकास बैंक और भारत सरकार ने किस राज्य में परिवहन में सुधार के लिए चार सौ चौरासी बिलियन डॉलर का हाल ही में ऋण पर हस्ताक्षर किया है? तो साथियों तमिलनाडु के लिए हाल ही में साइन हुआ है। एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक कहां पर है? मनीला के अंदर। मनीला कहां पर है? फिलीपींस के अंदर। क्या हुआ है? वहां पर चार सौ चौरासी मिलियन डॉलर का लोन मिला है, क्योंकि चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का विकास करना है। एक जबरदस्त बात बताता हूं, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना साथियों। जैसे दिल्ली और मुंबई के बीच डीएमआईसी है, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है। भारत में कुल पांच इंडस्ट्रियल कॉरिडोर हैं, उनमें से एक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर ये वाला है जिसे कोस्टल कोस्टल कॉरिडोर के नाम से भी जाना जाता है। साथियों चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, भारत में कुल कितने कॉरिडोर हैं? पांच कॉरिडोर हैं। तो एक बार के लिए ये पांचों कॉरिडोर के बारे में मैं आपको जानकारी दे देता हूं, कौन कौन से पांच कॉरिडोर हैं ये याद कर लीजिएगा। कॉरिडोर का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि इन क्षेत्रों के बीच में सरकारें विकास कार्यों को प्रमोट करेंगी। जैसे दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है जिसे डीएमआईसी कहते हैं, 1500 किलोमीटर के आसपास लंबाई है। इसमें क्या होगा कि इस रोड के किनारे, यानी एक ऐसा क्षेत्र विकसित किया गया जहां रोड भी है, ट्रेन भी है, आसपास के लिए इंडस्ट्रीज के लिए विशेष रूप से छोड़ी गई जगह भी है, आसपास सुचारू रूप से रहने के लिए प्लॉटिंग्स भी की गई हैं, इलेक्ट्रिसिटी की व्यवस्था की गई है। एक प्रकार से समझिए कि रोड के किनारे सभा सभी प्रकार की कंपनियों को आने के लिए स्थान दिया जाता है सरकारों के द्वारा, that is corridor. ठीक है बेटा, तो दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर जिसे डीएमआईसी के नाम से जानते हैं। दूसरा कॉरिडोर है अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, तीसरा है चेन्नई बेंगलोर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, चौथा है ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर और with Vizag Chennai industrial corridor, पांचवा है बेंगलोर मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। तो जो अभी जो फंड आया है वो इस वाले ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर के लिए आया है। तो देखिए ये ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर है, कोलकाता से कन्याकुमारी को कनेक्ट कर रहा है। इसके तीन हिस्से हैं, कौन कौन से हिस्से हैं? विशाखापट्टनम चेन्नई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर इसका फेज वन है। फेज टू में चेन्नई से कन्याकुमारी ये आपस में जोड़ा जाएगा। बिल्कुल समझिए कोस्टल तट पर विकसित किया गया है बेटा ये, है ना। तीसरा जो है उड़ीसा वेस्ट बंगाल के लिए उड़ीसा वेस्ट बंगाल इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, ये थर्ड वाला इसका हिस्सा है। यानी ये समझिए कोस्ट के किनारे सड़क विकसित कर दी जाएगी। आप जरा विचार करिए, भारत के अगर ये चार बड़े बड़े पोर्ट आपस में मिल जाएं, सड़क के किनारे कनेक्ट हो जाएं, तो कितनी बड़ी बात हो जाएगी ये, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। तो इस काम के लिए एडीबी ने पैसे दिए हैं। ये पांचों की पांचों कॉरिडोर अगर आप देखें तो ये जबरदस्त चीज है। देखिए अगर आपको याद हो तो भारत में जिस प्रकार से भारत माला परियोजना चली, सागर माला परियोजना चली, ये इंडस्ट्रियल कॉरिडोर भी भारत के डेवलपमेंट के लिए बहुत बड़ी चीज है। आप नोटिस करिए, अमृतसर से कोलकाता, कोलकाता से कन्याकुमारी, कन्याकुमारी से मुंबई, सब कनेक्टेड है आपस में, है ना। तो ये कॉरिडोर विकसित किए जा रहे हैं, मनीला के द्वारा ये विकसित किया गया है, एडी एडीएफ के द्वारा। और इस समय प्रेसिडेंट कौन है? मतासुंगु असाकावा। किसके? इसके, ठीक है ना बेटा। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं, जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए अपने सभी साथियों के साथ में। और आ, क्या बोलते हैं ना, सेशन को लाइक का बटन दिया हुआ है उस पर लाइक दबा दीजिए। जितने भी विद्यार्थी लाइक हैं फटाफट लाइक कर दो। लक्ष्य वशिष्ठ ने यह बात सबको याद दिलाई है, धन्यवाद। हाँ भाई जल्दी से लाइक कर दीजिए, लाइक दी सेशन प्लीज। हाँ जी आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं साथियों अगले सवाल की तरफ, और वो क्या है, तमिलनाडु के बारे में थोड़ी जानकारी बता देता हूं। कैपिटल चेन्नई है, यहां की गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित। अभी नए मुख्यमंत्री बने हैं यहां पर, जिनका नाम क्या है, एम के स्टालिन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। एफएओ सम्मेलन के बयालीसवें सत्र को किसने संबोधित किया है? एफएओ फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन को हाल ही में किसने संबोधित किया है? तो भारत के कृषि मंत्री किसका, जिसका नाम क्या है, नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा किया गया है। तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो यूनाइटेड नेशंस का एक बॉडी है, जिसके डायरेक्टर जनरल हैं क्यू डोंगू। कू डोंगू जो है वो इसके क्या हैं, इस समय डायरेक्टर जनरल हैं। ये हाल ही में एक सम्मेलन हुआ, बयालीसवां सेशन था जिसको संबोधित किया गया है, एफएओ के द्वारा कॉन्फ्रेंस था। तो ये करता क्या है, ये खाद्य सुरक्षा के विषय पर चर्चा करता है कि दुनिया में खाद्य को लेकर के क्या विषय है, ठीक है ना। अच्छा, अब मेरे प्यारे साथियों ध्यान से समझना, भारत में कोविड के दौरान खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए क्या-क्या कार्य किए गए। तो सबसे पहला कार्य क्या किया गया है, भारत ने 305 मिलियन टन निर्यात किया है खाद्यान्नों का, नंबर एक। और दूसरा, भारत ने सर देश के भीतर किसान ट्रेनें चलाई हैं, जिससे कि मतलब खाद्यान्न को एक जगह से दूसरे स्थान पर पहुंचाया जा सकता है। एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कि इसकी स्थापना 1945 को हुई थी। और कब हुई थी 1945 को? तो 16 अक्टूबर को हुई थी। इसलिए वर्ल्ड फूड डे भी इसी दिन मनाया जाता है। तो वर्ल्ड फूड डे 16 अक्टूबर इसी की याद में मनाया जाता है। रोम इटली के अंदर इसका मुख्यालय है, यह तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। क्लियर? अच्छा, हाल ही में वर्ल्ड फूड प्राइज किसे दिया गया? यह इंपॉर्टेंट तथ्य है, याद रख लीजिएगा। शकुंतला हरकिशन को, ये हरक सिंह को मेरे प्यारे साथियों कौन सा अवार्ड दिया गया है? रिसेंटली वर्ल्ड फूड प्राइज दिया गया है। तो ये करंट से अपडेटेड एक न्यूज है जो आपके सामने यहां पर पता चली गई है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। यहां पर एक इंपॉर्टेंट है, विनोद ने हमारे किसी जानने वाले की फोटो भेजी है जो मेरा जैसा दिखता है, क्या बात है, बिल्कुल हमारी टीम के पास भेज दी है, वो मुझ तक भेज देंगे, थैंक यू. आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के किस मिशन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों, ये भारत को दुनिया का छठा देश बना रहा है, जिसकी वजह से भारत इतना कारनामा कर पाएगा। पता है क्या करने वाले हैं हम लोग? डीप सी रिसर्च करने वाले हैं। डीप सी रिसर्च का मतलब समझते हैं, समुद्र की गहराइयों तक जाकर के समुद्र के तट पर बैठी हुई वस्तुओं की जांच कर सकते हैं, उनको एक्सप्लोर कर सकते हैं, उन वस्तुओं को, माइंस को निकाल पाएंगे। सोच के देखिए, हम एक ऐसा रोबोट बनाने जा रहे हैं, 4500 करोड़ के आसपास का बजट सरकार ने अप्रूव किया है, जिसके तहत दुनिया का भारत पांचवें के बाद छठा देश बन जाएगा जिसके पास में यह सुविधा विकसित होगी जो समुद्र की गहराइयों में पड़े हुए सामान का अध्ययन कर सके और अपने आवश्यकता अनुसार उनका दोहन कर सके। <clears throat> समुद्र की गहराइयों में साथियों बहुत सारे माइंस, मिनरल्स, ऑयल्स, बहुत सारे मतलब नेचुरल रिसोर्सेज पाए जाते हैं। इसके लिए डीप सी मिशन की भारत सरकार के द्वारा अनुमति दी गई है। इसकी वजह से हम क्लाइमेट चेंज का अध्ययन करेंगे और यहां पर क्या करेंगे, पूरी तरह से रिसोर्सेज का पता लगाएंगे। साथियों अनुमान है कि यहां पर 92.6 मैट्रिक टन मैग्नीज पाया जा सकता है, निकल, कॉपर, कोबाल्ट, ये सब चीजें यहां पर पाई जा सकती हैं। भारत ऐसा करने जा रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताऊं, ऐसा करके भारत दुनिया का छठा देश बन जाएगा। इससे पहले अमेरिका, रूस, फ्रांस, जापान और चीन के पास ये टेक्नोलॉजी उपलब्ध है। इसमें लगभग चार हजार सतहत्तर करोड़, मतलब मैं 4500 करोड़ बोल रहा था, 4000 करोड़ के आसपास का खर्चा आएगा। हम रोबोट्स के माध्यम से समुद्र की गहराइयों को नापेंगे, ठीक है ना। नरेश विश्नोई कह रहे हैं सर आप राजस्थान वालों के लिए कुछ नई घोषणा तो कर दो। यार बात तो सही कह रहे हो, घोषणा करने का मन तो है। <laughs> करेंगे करेंगे, ठीक है। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों।
हाँ, अमन पांडे ने लिखा है काश हमारे पास भी तेल का कुआं होता। हाँ, कितना अच्छा होता है यार, बहुत अच्छा हो जाता ना, बिल्कुल सही कह रहे हैं। आगे बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या बना है? अगले पांच वर्षों में IDAX DIO innovation for defence excellence के लिए चार सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए के बजटीय समर्थन को किसने मंजूरी दी है? इसमें होगा क्या? इसमें राजनाथ सिंह जी के द्वारा मेरे प्यारे साथियों innovation for defence excellence challenge पर अप्रूव किया गया है। मतलब इसका क्या है? ऐसे स्टार्टअप्स या ऐसे एमएसएमई यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस या फिर कोई नया उद्योग जो डिफेंस के क्षेत्र में कोई इनोवेशन करना चाहता है, रक्षा के क्षेत्र में कुछ इनोवेशन करना चाहता है, तो उसके लिए रक्षा मंत्रालय चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का एक लक्ष्य लेकर के आया है इनोवेशन, जिसके तहत मतलब लोगों में ये पैसे बांट दिए जाएंगे क्रिएशन के अंदर। तो ये क्या किया गया है, मतलब किसके द्वारा किया गया है? भारत के द्वारा किया गया है। यहां पर मैं आपको कुछ बातें इंपॉर्टेंट बता दूं। भारत ने हाल ही में डिफेंस सेक्टर में बहुत सारे काम किए हैं। जैसे डिफेंस के अंदर भारत सरकार ने कह दिया है कि हम एक सौ एक प्रकार के जो डिफेंस आर्सेनल्स हैं उन्हें इंपोर्ट करना बंद कर देंगे, दुनिया से मंगाएंगे ही नहीं क्योंकि हम उन्हें खुद बनाएंगे। अगर किसी को बनाना है तो इंडिया आकर के बनाए। इसके अलावा हाल ही में भारत ने एफडीआई यानी कि अगर कोई कंपनी, विदेशी कंपनी इंडिया में आकर के इंस्ट्रूमेंट बनाती है तो पहले उसको उनचास परसेंट जो कीमत थी वो पे करनी होती थी, अब चौहत्तर परसेंट कीमत पे करनी होगी, यानी कि वो चौहत्तर परसेंट तक हमारे यहां पर भागीदार बन सकता है। चौहत्तर परसेंट तक हमने ऑटोमेटिक रूट के अंदर डिफेंस सेक्टर के अंदर एफडीआई को मान्यता दे दी है। तो यह सवाल कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों अगले सवाल की तरफ। यह बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है और यह इंपॉर्टेंट नियुक्तियों में आपसे पूछा जाता है। माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के द्वारा किसे हाल ही में अपना नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? साथियों सत्या नडेला जो भारतवासी हैं और ये भारत से माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हुआ करते हैं, इन्हें हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट ने अपना चेयरमैन बना लिया है। जी हां मेरे प्यारे साथियों, ये है सत्या नडेला जो हैदराबाद बॉर्न है, हैदराबाद से इनकी पढ़ाई हुई है और ये क्या करने कल चले गए हैं माइक्रोसॉफ्ट के अंदर क्या बन गए हैं अभी साथियों, ये चेयरमैन के पद पर चले गए हैं। मेरे प्यारे साथियों ये चेयरमैन के पद पर पहुंच गए हैं, वही माइक्रोसॉफ्ट जिसको बिल गेट्स ने बनाया था। साथियों इसके की पीपल्स में अब चेयरमैन भी सत्या नडेला होंगे और सीईओ भी सत्या नडेला होंगे। प्रेसिडेंट ब्रैड स्मिथ हैं, टेक्निकल एडवाइजर बिल गेट्स हैं, यानी एडवाइजर का काम बिल गेट्स ने अपने पास लिया हुआ है, बाकी सारा की सारा काम ये इनको सौंप दिए हैं, ठीक है ना। यह उम्मीद है आप लोगों को यह बात समझ में आ रही हो। आगे बढ़ते हैं साथियों, जागरूकता बढ़ाने के लिए और टीकाकरण को प्रोत्साहित करने के लिए किस राज्य सरकार ने एक सड़क की घोषणा की है जिसका नाम है कोविसेफ? साथियों मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा इंदौर में एक मतलब कुछ मीटर्स की सड़क है, उसे कोविसेफ सड़क नाम दिया गया है, क्योंकि वहां पर वैक्सीनेशन के लिए हॉस्पिटल्स हैं और जांच कराने के लिए लेबोरेटरीज हैं। तो इस प्रकार से उस सड़क का नाम ही कोविसेफ सड़क दे दिया गया है। इंदौर के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर एक अवेयरनेस कैंपेन है जिसके माध्यम से यहां पर एक सड़क है जिसको कोविसेफ सड़क नाम दिया गया है। यहां पर खूब सारे हॉस्पिटल्स हैं और जांच कराने के लिए केंद्र हैं। कोविसेफ सड़क के नाम से इसको पहचाना जाएगा, कोविसेफ इंदौर, ताकि लोगों में जागरूकता बढ़े, वैक्सीनेशन के प्रति जागरूकता बढ़े और टेस्टिंग के प्रति जागरूकता बढ़े। तो इस प्रकार से इंदौर के अंदर यह कार्यक्रम किया गया है। 800 मीटर की एक सड़क है, यहां पर मतलब ड्राइव इन करके आप जाइए, मतलब अपने यहाँ पे इंजेक्शन लगवाइए और चले आइए। यहाँ की राजधानी भोपाल है मध्य प्रदेश की। आनंदीबेन पटेल राज्यपाल हैं जो कि यहाँ के अलावा यूपी की भी हैं। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। नौ नेशनल पार्क के साथ मध्य प्रदेश भारत के सबसे अधिक नेशनल पार्क रखने वाला राज्य है, ठीक है ना। इसके बाद में साथियों अगला प्रश्न, ये जबरदस्त सवाल है और इस जबरदस्त सवाल के साथ में एक जबरदस्त न्यूज के साथ में मैं इस फोटो को भी आपको यहां दिखाऊंगा। एक जबरदस्त चीज बनकर के आई है, आप इसे देखें क्या है, मैं आपको बताता हूं साथियों। ये एक चीज है, आप पहले इसको पढ़िए क्या लिख रहा है। CBSE student after finding out that class 11th marks will also be considered to calculate class 12th marks. ये लाइन अभी समझ नहीं आएगी, लेकिन अब समझिए क्या बोल रहा हूं। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने पूछा था कि क्लास 12वीं के विद्यार्थियों का क्या करोगे। सीबीएसई ने कहा कि साहब एग्जाम नहीं लेंगे। बोले ठीक बात है, तो भाई एक बात बताओ, 12वीं के बच्चों को पास कैसे करोगे? बोले हम एक फॉर्मूला लेके आ रहे हैं। बोले फॉर्मूला क्या है? बोले हमारा फॉर्मूला है 40% मार्क्स तो जुड़ेंगे सी ट्वेल्थ के, तीस परसेंट मार्क्स जुड़ेंगे इलेवेंथ के और तीस परसेंट मार्क्स जुड़ेंगे किसके, टेंथ के, तब जाके क्लास ट्वेल्थ की परसेंटेज बनेगी। बोले ट्वेल्थ में तो बच्चे ने एग्जाम ही नहीं दिया, तो बोले इंटरनल असेसमेंट हुआ होगा या फिर मतलब प्री बोर्ड हुए होंगे, कोई टेस्ट वगैरह लिया गया होगा क्लास में, उसके आधार पर जो उसकी परफॉर्मेंस रही है उसके आधार पर 40% वेटेज दिया जाएगा क्लास ट्वेल्थ में, 30% वेटेज दिया जाएगा क्लास इलेवेंथ में और 30% वेटेज दिया जाएगा क्लास टेंथ के नंबर का। यह फॉर्मूला सुधारा है। अब जरा ध्यान से सुनिए, यहां पर यह वाला जो मतलब यहां पर एक <clears throat> समझिए कि एक प्रकार का वो बनाया हुआ है, इसमें क्या है, मजाक के लिए ये चीज है। और इसमें क्या है, आपने अक्सर देखा होगा, अगर आप अपना भी समय याद करें तो क्लास इलेवेंथ में बच्चे बहुत सीरियस नहीं होते हैं, बहुत कम सीरियसनेस के साथ क्लास इलेवेंथ की पढ़ाई करते हैं कि हाँ ठीक है पढ़ लेंगे टाइप से। अब 30% नंबर जब उनके क्लास इसके भी जुड़ने लगेंगे तो भाई साहब बहुत बुरी हालत हो जाएगी, है ना। मतलब उनके पैसे जो हैं वो यहां पर भी कट जाएंगे, मतलब या पूरी जो मेहनत उन्होंने अब तक नहीं की है वो यहां पर हो जाएगा। देवेंद्र वर्मा सर आपसे बात करना चाहते हैं, भैया करिए ना देवेंद्र भाई, बोल तो रहे हैं हम यहीं से सारी बातें कर रहे हैं। सीबीएसई के चेयरमैन चंदन देवांगन ने लिख दिया है, बहुत बढ़िया। <clears throat> हाँ जी, क्लियर। चलिए, तो यहां पर बात समझ में आ गई होगी क्या बात कर रहे हैं। उम्मीद है आपको ये पूरी की पूरी बातें समझ में आ गई होंगी कि सीबीएसई ने हाल ही में जो फॉर्मूला सुझाया है वो शायद आपको समझ में आ गया हो, ठीक है। सीबीएसई की बात अगर हम बताएं तो उन्नीस सौ बासठ में इसका निर्माण हुआ था। मनोज आहूजा वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं। एजुकेशन मिनिस्ट्री के अंतर्गत ये आता है, centre board of school education, ठीक है। आसियान डेंगू दिवस किस दिन मनाया जाता है? यानी आसियान वाले अपना डेंगू दिवस मनाते हैं और वो आसियान डेंगू दिवस की जो थीम है वो ASEAN unite against dengue amidst COVID 19 इस बार की थीम रखी गई है। 15 जून को यह मनाया गया है, यानी आसियान वाले 10 देश अपने से ही लड़ रहे हैं। ग्यारहवां आसियान दिवस मनाया गया है इनके द्वारा 15 जून को, ताकि इनका कहना है कि हम डेंगू से लड़ना चाहते हैं और कोविड 19 के केस में हम विशेष रूप से इसका ध्यान रखना चाहते हैं। इसके लिए अगर आपके कभी मच्छर काट है तो वहां एलोवेरा से आप उस जगह को डिसइंफेक्ट करें, जिस जगह काटा है उस जगह को गर्म पानी से साफ कर लें और आइस पैक का इस्तेमाल करें ताकि स्वेलिंग ना बचे मॉस्किटो के काटने पर और डेंगू के सिम्टम से बचें, ठीक है। यहां पर यह काम किया गया है। 16 मई जो है वो नेशनल डेंगू दिवस के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है इंडिया में, और मतलब ये जो 15 जून है इनके द्वारा ये आसियान डेंगू दिवस मनाया गया। तो हर अलग अलग जगह दिवस हैं, इसको आप कंफ्यूज ना करें। आसियान में कुल मिलाकर के ये 10 देश हैं जो आपके सामने शेयर किए जा रहे हैं। आसियान का मुख्यालय जकार्ता में है और इसके सेक्रेटरी जनरल लिम जॉक होई हैं। ये तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। आसियान की full form association of South East Asian nation है। यहां पर आपको यह तथ्यात्मक जानकारी होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ, और वो प्रश्न क्या है? मरुस्थलीकरण और सूखे का मुकाबला करने के लिए विश्व दिवस कब मनाया जाता है? आपको याद होगा हाल ही में मोदी जी के द्वारा एक भाषण दिया गया था। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि उन्होंने 2030 तक कितना परसेंट जमीन जो है उसको बंजर भूमि से यूज करने के लिए कहा है, कितने करोड़ जगह है उसको कहा गया है, ये बात आप बताइएगा। जूही लिख रही है सर मुझे एक बार बात करनी है, मैं एक हेल्प करिए प्लीज। हाँ जूही भैया बताइए, सब जिनको बात करनी है बात करने के लिए तो मैसेज पढ़ रहा हूं आप लोगों के, और किस चीज के लिए पढ़ रहा हूं। हाँ जी बताएं। बिल्कुल बिट्टू ने हमारी थकान पकड़ ली है कि सर आप थक गए हैं पढ़ाते पढ़ाते। बिल्कुल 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 बिल्कुल। आइए साथी, तो यहां पे क्या हो रहा है, मरुस्थलीकरण और सूखे का मुकाबला करने के लिए विश्व दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो साथियों हाल ही में 17 तारीख को यानी आज के दिन क्या मनाया गया है, United Nation Convention to Combat Desertification मनाया गया है। क्लियर? तो यहां पर थीम रखी गई है World Day to Combat Desertification and Drought, ये इस बार की थीम रखी गई है। 17 जून को मनाया जाता है, यूएनएफसीसीडी के द्वारा इसका निर्माण किया जाता है, ठीक है ना। तो साथियों पेरिस के अंदर इसका मुख्यालय है और सेक्रेटरी जनरल जो है वो इसके अंदर उपस्थित होते हैं यूएन की तरफ से, ठीक है बेटा। चलिए, हाँ भाई 2.6 करोड़ हेक्टेयर, शाबाश भाई। अर्णब, मोहित बिस्ट, बिल्कुल, सुनील, शिखा, नितेश, डॉली, ज्योति, पुष्पेंद्र, बिल्कुल सही।
आगे बढ़ते हैं साथियों, किस बैंक ने कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट्स के लिए डिजिटल बैंकिंग समाधानों का एक व्यापक set ICICI stack for corporates विकसित किया है? तो ऑब्वियस सी बात है, यहां नाम से ही पता चल रहा है, तो सवाल बनाने की जरूरत क्या थी। यहां पर क्या किया गया है, स्टैक बनाया गया है कॉर्पोरेट्स के लिए, यानी बड़ी कंपनियां यहां पर बहुत सारी सर्विसेज अपने हिसाब से अकाउंट की लेयरिंग कर सकती हैं, पेमेंट की लेयर कर सकते हैं, लोन कर सकते हैं, केयर कर सकते हैं, ग्रोथ लेयर बना सकते हैं, ऐसा कॉर्पोरेट घरानों के लिए। तो हमारे और आपसे जुड़ी हुई चीजें नहीं है। आईसीआईसीआई के द्वारा स्टैक विकसित किया गया है। स्टैक का मतलब है स्टार्ट रिलेशनशिप इंस्टेंटली, टी का मतलब है ट्रांजैक्ट डिजिटली, ए का मतलब है avail insta loan, care for self and business and K for keep growing. ये इस बार किसके द्वारा किया गया है, आईसीआईसीआई के द्वारा, ठीक है ना। तो ये डिजिटल बैंकिंग सॉल्यूशंस के द्वारा किया गया कार्य है। उम्मीद है आप लोग इस बात को समझ जाएंगे। बात हो आईसीआईसीआई की तो की पीपल में यहां पर संदीप बख्शी एमडी सीईओ हैं और गिरीश चंद्र चतुर्वेदी चेयरमैन हैं। आप ये तथ्य याद रख सकते हैं। स्पोर्ट्स में अगर हम बात करें तो भैया अपनी तरह अनअकैडमी की तरह अब एक और वेबसाइट लॉन्च हो चुकी है जहां पर भी ऑनलाइन क्रिकेट पढ़ाया जाएगा। ऑनलाइन क्रिकेट पढ़ाने के लिए क्या किया जा सकता है, जरा देखिएगा। वीरेंद्र सहवाग के द्वारा एक ऑनलाइन वेबसाइट जिसका नाम है क्रिकरू, क्रिक गुरु की तरह से क्रिकरू, क्रिकरू नाम से एक वेबसाइट वीरेंद्र सहवाग के द्वारा लॉन्च की गई है, जिस पर ऑनलाइन लोगों को बैटिंग और बल्लेबाजी जो है उसके गुर सिखाए जाएंगे दुनिया के प्रमुख बल्लेबाजों और क्रिकेटर्स के द्वारा। वीरेंद्र सहवाग, एबी डिविलियर्स, ये कौन सा है भाई, एबी डी विलियर्स और प्रशांत रायरा और ब्रायन लेरा, ये सारे के सारे खिलाड़ी यहां पर होंगे। Chris Gayle, Dwayne Bravo, Harbhajan Singh और जॉन्टी रोड्स यहां पर ट्रेनिंग देंगे। तो भाई साहब 30 से अधिक खिलाड़ी यहां पर ट्रेनिंग देंगे। वेबसाइट का नाम आप क्रिकरू के नाम से सर्च कर सकते हैं। क्रिकेट की यहां पर जानकारी मिलेगी, www.cricru.com पर यहां पर जानकारी मिल सकती है। तो भैया हमने सहवाग जी की वेबसाइट का प्रमोशन कर दिया है, ठीक है। चलिए साथियों, तो फिलहाल के लिए इतना ही। फिलहाल आप मेरे साथ जुड़े रहे, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व विकसित करें। सेशन को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। कल सुबह फिर आरएनए के सेशन में मुलाकात होगी। मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके आप अनअकैडमी पर टेन परसेंट डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। हमारी classes, live classes, previous classes, सारा पीडीएफ सब आपको एक ही क्लास में मिल जाता है। नेक्स्ट वीक इकोनॉमिक्स शुरू हो रहा है अनअकैडमी पर ssc के फाउंडेशन बैच में। यदि आप उसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप उसे ज्वाइन करें। मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, टेक्निकल जितनी भी ssc कैटेगरी में उपस्थित क्लासेस हैं मात्र पांच हजार आठ सौ पचास रुपए में आपको मिल जाती हैं। अंकित टेन रेफरल कोड से पैंसठ सौ रुपए की फीस में टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको प्राप्त हो जाता है। इस क्लास की पीडीएफ के लिए आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल है ankit awasthi सर के नाम से। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए आप मुझसे वहां पर कनेक्ट कर सकते हैं। ankit awasthi सर मेरा टेलीग्राम चैनल है। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।